हेलो दोस्तों, नमस्कार। Technical education IT YouTube channel पर आपका सबका स्वागत है। तो दोस्तों, इस वीडियो में आज हम लोग क्या बताने जा रहे हैं कि digital vernier caliper जो है कैसे मेजर किया जाता है और इसका क्या फंक्शन है। चलो हम आपको दिखा रहे हैं, ये हम पकड़े हुए हैं digital vernier caliper. इसका लिस्ट काउंट जो है zero point zero one M M होता है। मैनुअल वाला कितना होता था? Zero point zero two M M होता था, है ना। तो अब हम लोग क्या करेंगे, इस जीरो पॉइंट जीरो वन वाला लिस्ट काउंट वाला vernier caliper को हम लोग यूज करेंगे। तो यहाँ बटन कुछ दिया है कि इंच है मिलीमीटर, है ना। इंच को दबाएंगे एक बार तो मिलीमीटर, एक बार दबाएंगे, एक बार इंच दबाओगे एक बार मिलीमीटर दबाओगे तो चेंज होता रहता है। ओके, और यहाँ पर ये जीरो बटन दिया है तो जीरो बटन दबाने से जीरो हो जाता है। यहाँ पर मिटुटियो कंपनी का ये है, जापानीज कंपनी है। ओके, तो ये जीरो से लेकर के 150 मिलीमीटर लंबाई वाला ये vernier caliper है। ओके, तो ये क्या है, मेड इन जापान, मतलब ये जापान की कंपनी है, ठीक है। ओके, तो याद रहे दोस्तों, ये जापान की कंपनी है मिटुटियो, ठीक है। <coughs> हमने बता, ये भी बता दिया कि ये जीरो पॉइंट सॉरी जीरो से लेकर के 150 मिलीमीटर तक का ये रेंज वाली vernier caliper है। ओके दोस्तों, तो इसके बाद अब हम लोग आगे बताने जा रहे हैं कि इसको हम लोग चलाते कैसे हैं। जैसे इस तरह हम पकड़े हुए हैं, है ना, इसको हम कहीं भी जीरो कर सकते हैं, कहीं भी जीरो कर सकते हैं, है ना। लेकिन बाकी मैनुअल वाला वर्नियर जो है आप कहीं भी जीरो नहीं कर सकते, वो एक जगह फिक्स है। तो ये आप यहाँ पर स्टार्टिंग जहाँ से करते हैं वहाँ पर जीरो दबा दिया हमने। अब एक जो पकड़े हुए हैं इसको हम लोग क्या करेंगे, चेक करेंगे। चलो, तो ये यहाँ पर 25 डायमीटर का है, तो इसको हम लोग यहाँ पर मेजर करके देखते हैं कितना ये आ रहा है। करेक्ट है, 25 डायमीटर का है, तो आपका शो कर रहा है यहाँ पर जीरो पॉइंट जीरो टू का टॉलरेंस है। तो अब आराम से जो है ये आपका सही आ रहा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, चल जाएगा। तो इस तरह करके हम लोग क्या करेंगे, जॉब को मेजर करेंगे। तो लिस्ट काउंट कितना बताया था हमने, zero point zero one M M, ठीक है। तो जैसे ही कोई भी इंस्ट्रूमेंट जो है डिजिटल हो जाता है तो उसका एक्यूरेसी जो है बढ़ जाता है। तो उसी प्रकार ये भी आपका एक्यूरेसी जो है जीरो पॉइंट जीरो वन हो गया है। इसलिए इसको हम लोग क्या बोलते हैं, क्या नाम है इसका, digital vernier caliper. याद रहेगा दोस्तों। तो दोस्तों हम आप लोग के लिए इतने सारे वीडियो बनाए हैं, है ना। तो स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक तो बहुत सारा वीडियो बनाए हैं, तो इसीलिए इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा और वीडियो के साथ जुड़े रहने के लिए लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और कमेंट्स करेंगे और वीडियो को जरूर सब्सक्राइब करेंगे। तो इस डे को हम लोग मेजरिंग किए हैं, यहाँ पर नर्लिंग किए हुए हैं, कितना बता रहा है, थर्टी फोर पॉइंट फोर, चौंतीस पॉइंट टू, है ना। तो, तो चलो इस तरह हम लोग मेजर कर रहे हैं। ये नर्लिंग सरफेस को हम लोग मेजर किए हैं, thirty four point four something आ रहा है, फोर टू, है ना। ओके, तो जैसे जैसे हम मेजर करते हैं वैसे वैसे हम लिख रहे हैं ताकि हम आपको दिखा सकें। इसके बाद लेंथ मेजर कर रहे हैं ट्वेंटी वाला, अ, कितना बता रहा है, ट्वेंटी पॉइंट सिक्स बता रहा है। ओके, इसके बाद ये हम लोग कैसे मेजर करें, इसको डेप्थ में, डेप्थ बार से हम लोग मेजरिंग करेंगे। ओके, ये हमने मेजर कर रहे हैं डेप्थ बार की तरफ से, और यहाँ पर आपका लंबाई दिखाई दे कितना है, twenty point five six five nine.
ओके, तो ये तो हम आउटर डायमीटर को हमने मेजर किए। अब हम लोग इनसाइड को कैसे मेजर करें, किस तरफ से, जरा देखिए। तो इनसाइड जो जो है ऊपर में है उससे हम लोग मेजर करेंगे इनसाइड डायमीटर, होल का अंदरूनी माप, अंदरूनी व्यास जिसको हम लोग बोलते हैं इनसाइड डायमीटर। तो इस तरह हम लोग पकड़ करके क्या करेंगे, इंटरनल डायमीटर को हम लोग मेजर करेंगे। ओके, अब दूसरा तरफ एक बार हम लोग मेजर करेंगे, इधर का डायमीटर बड़ा है, थर्टी करीब करीब है, तो इसको भी हम लोग मेजर करते हैं। ओके, कितना बता रहा है, twenty eight point three something. Okay, कोई बात नहीं, चलो इंटरनल इंटरनल डायमीटर को हम लोग मेजर किए हैं। इसके बाद हम लोग लंबाई भी जरा देख लेते हैं एक बार हम लोग। ये आपका हमने लंबाई जो है मेजरिंग कर रहे हैं, ठीक है दोस्तों। इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, अभी हम लोग डेप्थ है ना, लंबाई मेजर करने के बाद हम लोग डेप्थ मेजर करेंगे। अंदर में होल है, उसको स्टेप बोरिंग किया गया है, उसको हम लोग डेप्थ बार से मेजरिंग करेंगे। तो vernier caliper से हम लोग तीन तरह से मेजर कर सकते हैं, आउटर डायमीटर, इंटरनल डायमीटर और डेप्थ। तो हमने तीनों प्रोसेस हम आप लोग को मेजरिंग करके दिखा रहे हैं। ये हमने दिखा दिए हैं डेप्थ कितना है, इतना, ये आपका बोरिंग किया हुआ जॉब है। ओके, फिर से एक बार ट्राई करते हैं, चलो है ना, फिर से एक बार ट्राई कीजिएगा, हो सकता है आपने सही मेजर नहीं किया होगा। तो चलो हम लोग फिर से ट्राई करते हैं, कितना बता रहा है। देखिए आपका डेप्थ बार जो है जहाँ बोरिंग किया वहाँ तक लास्ट जा रहा है ना। ओके मनीष, आपको दिखाई दे रहा है वीडियो में, ठीक है। तो इस तरह करके जो है ये आपका इंटरनल लेंथ या किसी का भी स्लॉट का लेंथ या ब्लाइंड होल आप मेजरिंग कर सकते हैं डेप्थ बार से, जहाँ पर आउटर मेजरिंग, मेजरिंग जॉ या इंटरनल मेजरिंग जॉ से हम लोग मेजर नहीं कर पाते हैं, तो हम लोग क्या करेंगे, डेप्थ बार से मेजर करेंगे। ओके दोस्तों, तो दोस्तों आज हम बस यही कहेंगे कि इस तरह से हम लोग digital vernier caliper को हम लोग मेजर करते हैं और आप लोग भी इसी तरह फॉलो कीजिएगा, सेम इसी तरह से इस रूल को फॉलो कीजिएगा और ताकि जॉब को मेजर कर सके। तो दोस्तों बस एक सावधानियाँ है कि इसको डस्ट एरिया में नहीं रखना है, गर्म एरिया में नहीं रखना है और मॉइस्चर एरिया में नहीं रखना है। तो देखिए हम बता रहे हैं कि डेप्थ हम लोग कैसे नापते हैं, लंबाई हम लोग कैसे नापते हैं और डायमीटर के हम लोग कैसे नापते हैं, ये हमने रिपीट कर दिया है। तो दोस्तों बस आज इतने ही हम लोग बोलेंगे कि वीडियो के साथ जुड़े रहने के लिए ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, तो आपको, ताकि जो है आपको बहुत सारा चीज़ मटेरियल इसमें आपको मिल जाएंगे, टेक्निकल चीज़। ओके दोस्तों, तो ये था आज का वीडियो। और बता दिए कि इसको आप जीरो कर सकते हैं, मिलीमीटर में चेंज कर सकते हैं, इंच का इंच में चेंज कर सकते हैं। तो बहुत सारी चीज़ इसमें फंक्शन दिया गया है। इसमें बैटरी लगता है ना, जब भी काम खत्म होगा तो ऑफ ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you.